दोस्तों, अगर आपने बाई मिस्टेक या फिर बैंक के थ्रू या फिर किसी डिस्ट्रीब्यूटर या ब्रोकर की सलाह की वजह से mutual fund में रेगुलर प्लान के थ्रू इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो लॉन्ग टर्म में आपको लाखों का नुकसान उठाना पड़ सकता है और इस लॉस से बचने के लिए आप अपने रेगुलर प्लान को डायरेक्ट प्लान में स्विच कर सकते हैं। किस प्रकार से प्रैक्टिकली करना होता है इसके रिगार्डिंग डेडिकेटेड वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिसमें बेस्ट स्ट्रेटजी भी बताई गई है कि क्या आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए जब आप रेगुलर से डायरेक्ट प्लान में स्विच होते हैं, क्योंकि अगर आपका टाइम पीरियड बहुत ज़्यादा हो चुका होगा तो आपको लाखों का टैक्स भी पे करना पड़ जाएगा। तो उन टैक्स को किस प्रकार से अपनी लाइबिलिटी को कम कर सकते हैं और बिना एक रुपया भी टैक्स पे किए हुए आप रेगुलर से डायरेक्ट प्लान में स्विच हो जाएंगे, इसके रिगार्डिंग डेडिकेटेड वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मेक श्योर कि इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से आप डिस्क्रिप्शन जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। इस वीडियो में हम लोग ऐसे रिटेल इन्वेस्टर के बारे में बात करेंगे जिनका इन्वेस्टमेंट रेगुलर प्लान में अभी एक साल कंप्लीट नहीं हुआ है, तो उन्हें एएमसी के तरफ से कुछ चार्जेज लगाए जाते हैं। जैसे पहला चार्ज होता है EXIT LOAD, जो कि एएमसी आपके ऊपर लगाती है, यानी जो टोटल आपका इन्वेस्टमेंट होगा उस टोटल इन्वेस्टमेंट का जब आप रिडीम करके या फिर स्विच करके रेगुलर से डायरेक्ट में जाएंगे तो लगभग एक परसेंट का एएमसी आपके ऊपर चार्ज लगाएगी, और अगर आपका अमाउंट बड़ा है तो ये चार्ज बहुत बड़ा भी हो सकता है। दूसरा, जैसे कि अगर आपका टाइम होराइजन बहुत ज़्यादा हो चुका है तो उस कंडीशन में जो आपको long term capital gain tax pay करना होता है, उसमें सरकार के द्वारा या फिर आप कह लीजिए यूनियन बजट में अभी हाल ही में जो रिबेट था वो एक लाख से बढ़ा करके सवा लाख कर दिया गया। यानी आपके स्ट्रेटजी अगर ठीक रही तो आप अपनी टैक्स लाइबिलिटी को जीरो कर सकते थे उस रिबेट का यूज करते हुए। लेकिन शॉर्ट टर्म में जब बात की जाती है, अगर आपको शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ है तो उस पर किसी भी प्रकार को आपको रिबेट नहीं है और आपको जितना भी गेन हुआ होगा शॉर्ट टर्म में उस पर बीस परसेंट आपको टैक्स पे करना अनिवार्य है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि इस EXIT LOAD और इस short term capital gain tax से कैसे बचना है और बिना एक रुपया दिए आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए जब आप रेगुलर से डायरेक्ट में स्विच करते हैं, अगर आपका एक साल से कम हुआ है इन्वेस्टमेंट को तो ठीक है। इसके साथ ही साथ यहाँ पर बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स के मन में शंका रहती है कि जब हम मान लीजिए अपना रेगुलर से डायरेक्ट में शिफ्ट कर लिए, स्विच कर लिए और उस दौरान जो हमारा रेगुलर में एसआईपी चल रहा था उसको बंद करके हमने डायरेक्ट में भी कर दिया, तो हमें सेम फोलियो नंबर से कैसे मिलेगा और कैसे हम इसमें अ, अपनी नई एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं, प्रैक्टिकल इस वीडियो में करके दिखाऊंगा, तो अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। इसके बाद बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर का एक डाउट ये रहता है कि रेगुलर प्लान में जब वो इन्वेस्टमेंट कर रहे थे, मान लीजिए किसी भी फंड का रेगुलर प्लान, जैसे मैं यहाँ पर एक, एक एग्जांपल लेता हूँ, Motilal Oswal mid cap category का मैं एग्जांपल लेता हूँ, और रेगुलर प्लान का अगर आप NAV देखेंगे तो वहाँ पर NAV कम होता है, जबकि डायरेक्ट प्लान का जो NAV है वो ज़्यादा है। तो रिटेल इन्वेस्टर के मन में ये शंका रहती है कि हम चूंकि यहाँ पर सस्ते रेट पर ले रहे थे और महंगे रेट पर हम स्विच हो रहे हैं, तो कहीं लॉन्ग टर्म में हमें लॉस तो नहीं हो रहा है। इसके बारे में डिटेल में एनालिसिस करेंगे और पूरा मैकेनिज्म समझेंगे कि किस प्रकार से रेगुलर से डायरेक्ट में जाने पर आप लॉस नहीं बल्कि प्रॉफिट में रहने वाले हैं। अंत तक जरूर जुड़े रहेगा, बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं FinoBit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, एक रिटेल इन्वेस्टर के द्वारा मार्च 2024 में एक लाख का लमसम इन्वेस्टमेंट किया गया और उसी फंड में 2500 की एसआईपी इन्होंने शुरू की, जो कि रेगुलर प्लान था। और ये प्लान इन्होंने कैसे लिया, बैंकिंग चैनल के थ्रू एसबीआई बैंक में ये इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया था। अब इनका मेन प्रश्न ये है कि अगर ये एक लाख को डायरेक्ट प्लान में करते हैं तो क्या इनको EXIT LOAD देना पड़ेगा? साथ ही साथ इनकी जो एसआईपी हो चुकी है, आई थिंक ये कहना चाह रहे हैं कि इनकी पाँच इंस्टॉलमेंट हो चुकी है एसआईपी की, तो उसका EXIT LOAD भी देना पड़ेगा क्या? और साथ ही साथ इनका मेन प्रश्न है कि यूनिट क्या होता है और इसका क्या काम होता है। अब आप अपने स्क्रीन पर देखिए, मार्च 2024 में इन्होंने एक लाख का लमसम यानी वन टाइम इन्वेस्टमेंट किया और इनकी पाँच इंस्टॉलमेंट एसआईपी की जा चुकी है। तो ये सारे जो इन्वेस्टमेंट हैं, अगर आप एसआईपी के थ्रू भी कर रहे हैं तो प्रत्येक इंस्टॉलमेंट जो होता है वो एक फ्रेश इन्वेस्टमेंट माना जाता है, वन टाइम इन्वेस्टमेंट ही माना जाता है। तो अगर किसी भी इंस्टॉलमेंट को अगर आप इनका देखें, जैसे ये तीन मार्च 2024 को हुआ था, तो ये मार्च 2025 में जाकर के इसको एक साल कंप्लीट होगा। तो और ये वाला जो वन टाइम इन्वेस्टमेंट था इसका भी देखिए, ये मार्च 2025 में जाकर ही इसको भी एक साल कंप्लीट होगा और ये सारे फंड्स जो हैं रिस्पेक्टिवली अगले अगले महीने में जाकर के एक साल कंप्लीट कर रहे होंगे। तो इनका जितना भी इन्वेस्टमेंट है एसआईपी इन्होंने या फिर लमसम जो भी किया है, इनको अभी एक साल से कम का समय हुआ है और इस कंडीशन में इनका EXIT LOAD बनता है जो कि एक परसेंट के आसपास होगा। और टोटल कितना EXIT LOAD इनका बन जाएगा अगर ये ट्रांसफ़र करते हैं या फिर स्विच करते हैं, शिफ्ट करते हैं रेगुलर से डायरेक्ट में, उसको एक बार कैलकुलेट करते हैं। तो देखिए जो वन टाइम इन्वेस्टमेंट है वो टोटल इनका एक लाख का है और इसके बाद से देखिए एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच इंस्टॉलमेंट कटा है और ढाई हज़ार ये जा रहा है, तो कितना हो जाएगा, पाँच दूनी दस और ये हो जाएगा साढ़े बारह, लगभग साढ़े बारह। तो एक लाख तो इनका वन टाइम और लगभग साढ़े बारह हज़ार इनका एसआईपी के थ्रू पेमेंट हो चुका है। और अभी चूंकि पाँच महीने इनका हो चुका है तो कुछ ना कुछ इंटरेस्ट इस पर बना ही होगा पाँच महीने में। अगर मैं ये मान लूँ कि पाँच महीने में अगर इनको दस हज़ार भी इंटरेस्ट बना होगा तो टोटल कितना हो गया, आ, ये देखिए एक लाख और ये साढ़े बारह हज़ार और ये दस हज़ार, तो एक लाख बाईस हज़ार पाँच सौ का टोटल इनका कॉर्पस हो चुका होगा। और जैसे ही आप रेगुलर से डायरेक्ट में स्विच करने जाएंगे तो इसका जस्ट एक परसेंट आपको EXIT LOAD लग जाएगा। तो एक परसेंट मैं निकाल देता हूँ, देखते हैं कितना आता है। यहाँ से दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, यानी कि एक हज़ार दो सौ पच्चीस रुपया आपको एएमसी को पेमेंट करना होगा एग्जिट, EXIT LOAD के तौर पर, यानी फी आपके ही अमाउंट में से काट लिया जाएगा जब आप रेगुलर से डायरेक्ट में स्विच होने जाएंगे। ठीक है, इसके अलावा मान लीजिए हमने यहाँ पर मान करके चला था कि दस हज़ार मान लीजिए इनको प्रॉफिट हुआ है, तो ये शॉर्ट टर्म प्रॉफिट हुआ है। शॉर्ट टर्म में आपको बीस परसेंट यहाँ पर टैक्स देना होता है। तो दस हज़ार का यहाँ पर देखिए, दस हज़ार का मैं बीस परसेंट अगर निकाल देता हूँ तो ये वैल्यू जो आएगी दो जीरो से दो जीरो कट गया और ये दो हज़ार हो जाएगा, ठीक है, दो हज़ार ये और प्लस ये जो EXIT LOAD देना पड़ेगा, यानी दोनों को अगर हम लोग जोड़ दें तो तीन हज़ार दो सौ पच्चीस रुपया आपका टैक्स और EXIT LOAD मिला करके आपका एक तरीके से आपको पे करना पड़ेगा। EXIT LOAD तो आपको कट करके ही मिलेगा, लेकिन टैक्स जो है वो आपको आईटीआर फाइल करके वहाँ पर पे करना होता है। तो तीन हज़ार दो सौ पच्चीस का आपको नुकसान होगा। इस नुकसान से बचने के लिए आप यहाँ पर कुछ स्ट्रेटजी अपना सकते हैं। आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए इसको ध्यान से समझते हैं। सबसे पहले अगर आप इसी फंड के रेगुलर से डायरेक्ट में जाना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए आपने कोई एक फंड लिया है और इसी फंड को आप चाहते हैं कि रेगुलर से केवल डायरेक्ट में हो जाए, तो इसके लिए आप स्विच ऑप्शन ऑप्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि आपने जो भी फंड लिया है इस एएमसी का ना लेकर के किसी दूसरी एएमसी का लेना चाहते हैं, जैसे इनका इन्वेस्टमेंट एसबीआई के साथ है, अगर ये एचडीएफसी का लेना चाहते हैं तब स्विच काम नहीं करेगा, क्योंकि स्विच जो होता है वो एक ही एएमसी के दूसरे फंड या फिर उसी फंड के रेगुलर से डायरेक्ट में आप जा सकते हैं। अगर आप चाहें कि एसबीआई से आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में चले जाएं या फिर निपॉन इंडिया में चले जाएं या फिर डीएसपी mutual fund में चले जाएं, तो ये पॉसिबल नहीं है। इसके लिए आपको रिडीम करना होगा पूरा अमाउंट और तब जाकर के पूरा री इन्वेस्ट करना होगा किसी दूसरे एएमसी के साथ। लेकिन अगर आप सेम एएमसी में, सेम फंड में रेगुलर से डायरेक्ट में केवल जाना चाहते हैं तो वो आप स्विच के माध्यम से कर सकते हैं। पूरा डेडिकेटेड वीडियो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया कि किस प्रकार से स्विच करते हैं, एक क्लिक के माध्यम से आप कर पाएंगे, ठीक है। तो जरूर देख लीजिएगा इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से। अब आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए ध्यान से सुनिए। आपका जो इन्वेस्टमेंट स्टार्ट हुआ है वो मार्च 2025 से स्टार्ट हुआ है। आप 31 मार्च 2025 के बाद से, 31 मार्च 2025 के बाद से, यानी सीधे तौर पर आप ये समझ लीजिए कि 1 अप्रैल 2025 के बाद से आप ये जो स्विच वाला प्रोसेस है इसको कर सकते हैं और कोई भी आपको ना तो टैक्स लगेगा और ना ही EXIT LOAD लगेगा। अब कैसे करना है ध्यान से सुनिए। सबसे पहले तो जो आपकी एसआईपी चल रही है ढाई सौ रुपये की, इस एसआईपी को आप बंद कर दीजिए, कैंसिल कर दीजिए। इससे होगा ये कि अगला इंस्टॉलमेंट अब यहाँ पर पे नहीं होगा रेगुलर प्लान में, ठीक है। और इसके लिए आप क्या करिए कि, अ, यहाँ पर जो मिनिमम से मिनिमम अमाउंट हो सकता है स्विच करने के लिए, मिनिमम से मिनिमम अमाउंट आप यहाँ से मान लीजिए कि आप, अ, हज़ार रुपया अगर मिनिमम है या फिर पाँच सौ रुपया मिनिमम है, तो आप ये मिनिमम से मिनिमम अमाउंट रेगुलर से डायरेक्ट में स्विच कर दीजिए। इससे होगा ये कि रेगुलर में अभी आपका एक फोलियो नंबर जनरेट होगा, अब जब आप स्विच करेंगे तो डायरेक्ट में भी एक फोलियो नंबर जनरेट हो जाएगा और वो सेम फोलियो होगा, सेम फोलियो होगा, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। और उसके बाद से आप क्या करिएगा कि जब आपका रेगुलर में, अ, अ, यहाँ पर पाँच सौ रुपया स्विच हो गया, तो उस कंडीशन में आपने यहाँ पर रेग-, अ, रेगुलर से डायरेक्ट में जब स्विच हो गया तो रेगुलर वाला जो आपकी एसआईपी चल रही थी ये तो आपने बंद कर दिया, कैंसिल कर दिया। अब डायरेक्ट में आपको एसआईपी स्टार्ट कर देनी है। तो जो ये वाला ढाई हज़ार वाला आपका रेगुलर में जा रहा है वो रेगुलर से बंद होकर के और डायरेक्ट में वो एसआईपी स्टार्ट हो जाएगा। किस प्रकार से ऑनलाइन करेंगे इसके रिगार्डिंग आगे हम लोग वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप अपनी रेगुलर वाली एसआईपी को बंद करिए, डायरेक्ट में आपको पाँच सौ रुपये, अ, या फिर मिनिमम जितना भी हो सके उतना आपको वहां पर स्विच करना है। जब स्विच का प्रोसेस कंप्लीट हो जाए तो वहां पर आपको एक फोलियो नंबर मिल जाएगा, वो फोलियो नंबर सेम होगा आपका, अ, रेगुलर प्लान के फोलियो नंबर से, ठीक है। और अब आपके पास सेम फोलियो नंबर डायरेक्ट में भी है और रेगुलर में भी है। रेगुलर में चूंकि आपने एसआईपी को कैंसिल कर दिया है तो वहां पर अब आपका कोई भी नया इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा होगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि मार्च 2025 में जाकर के आपका एक साल कंप्लीट हो जाएगा, तो EXIT LOAD पे करने के लिए भी आप बाउंड नहीं रहेंगे और ना ही कोई भी आपको short term capital gain tax लगेगा। और चूंकि अब आप long term capital gain tax के लिए लायबल होंगे और उस कंडीशन में चूंकि 1,25,000 तक का आपको रिबेट मिलता है और जो भी आपकी टैक्स लाइबिलिटी बनेगी वो 1,25,000 के अंदर ही होगी, तो ना तो कोई टैक्स देना है और ना ही EXIT LOAD लगना है। यानी कि जब आपका, अ, मार्च 2025 के बाद से जब आपका एक साल कंप्लीट हो जाएगा, सारे इंस्टॉलमेंट को एसआईपी वाली और सारे, अ, और जो वन टाइम इन्वेस्टमेंट है उन सबको आप एक बार में उसके बाद स्विच कर सकते हैं, तो आपकी ना तो कोई EXIT LOAD लगेगी और ना ही कोई भी आपकी टैक्स लाइबिलिटी बनेगी। जीरो रुपये आपको टैक्स पे करना पड़ेगा और ना ही EXIT LOAD लगेगा, ठीक है। इस प्रकार से आप पूरे अमाउंट को रेगुलर से डायरेक्ट में स्विच भी कर पाएंगे और साथ ही साथ किस प्रकार से डायरेक्ट वाले प्लान में आपको एसआईपी स्टार्ट कर देनी है, इसके बारे में चलिए सीख लेते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको MF सेंट्रल के प्लेटफॉर्म पर अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। किस प्रकार से आप अपना अकाउंट या फिर रजिस्ट्रेशन यहाँ पर बनाते हैं, इसके रिगार्डिंग डेडिकेटेड वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो मेक श्योर कि इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से आप डिस्क्रिप्शन जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। अब जो भी आपने स्विच किया है उस फंड में आप एसआईपी स्टार्ट करना चाहते हैं, जैसे रेगुलर से आप डायरेक्ट में स्विच हो चुके हैं, अब डायरेक्ट में अगर आप एसआईपी स्टार्ट करना चाहते हैं तो किस प्रकार से करेंगे, यहाँ पर देखिए ट्रांजैक्ट पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद से आपको चूंकि एसआईपी स्टार्ट करना है तो यहाँ पर ऊपर आपको एक मेनू दिखेगा लमसम और एसआईपी, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद से आपको यहाँ पर आपके mutual fund का टाइप सेलेक्ट करना होगा कि वो mutual fund किस टाइप का है, डेट का है, इक्विटी का है, सॉल्यूशन ओरिएंटेड है या फिर हाइब्रिड है, ठीक है। तो यहाँ से मान लीजिए ये आपका इक्विटी ओरिएंटेड है तो सिंपली आपको इक्विटी पर क्लिक कर देना है। अब जो भी फंड आपने स्विच किया है उस mutual fund को आपको यहाँ पर सर्च करना है। अगर आप एक्सिस, अ, स्मॉल कैप में अगर आपने मान लीजिए स्विच किया, 1% मैं केवल एग्जांपल के लिए मान करके चल रहा हूँ, आप जो भी फंड में स्विच किए होंगे उसी को सर्च करिएगा, ठीक है। मैं मान रहा हूँ कि एक्सिस स्मॉल कैप में किसी रिटेल इन्वेस्टर ने, अ, रेगुलर से डायरेक्ट में स्विच किया हुआ है, तो यहाँ पर आपको उसी mutual fund को यहाँ पर सर्च बार लिखा दिया, दिया गया है, इसमें डाल करके सर्च करना है। साथ ही साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो रेडियो बटन है आपको दिख रहा होगा कि ये डायरेक्ट की तरफ है, अगर आप इधर कर देंगे तो ये रेगुलर की तरफ हो जाएगा। अब देखिए अब सभी प्लान आपको रेगुलर वाले शो किए जाएंगे, तो इसको ध्यान रखिएगा ये डायरेक्ट की तरफ ही होना चाहिए, डायरेक्ट की तरफ होगा तभी आपको डायरेक्ट वाला प्लान शो करेगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं एक्सिस स्मॉल कैप को लिख करके सर्च करता हूँ, देखिए एक्सिस स्मॉल कैप, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, देखिए Axis small cap direct growth यहाँ पर आपको दिख रहा है और यहाँ पर दिख रहा होगा इक्विटी और स्मॉल कैप कैटेगरी का ये है। तो इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इस फंड से रिलेटेड सारे डिटेल आपको दिखाने लगेगा स्क्रीन पर कि एयूएम कितना है, NAV रेट कितना चल रहा है, EXIT LOAD कितना है और डायरेक्ट प्लान ये है। और नीचे जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा स्टार्ट एसआईपी। सिंपली आपको इसी स्टार्ट एसआईपी पर क्लिक करना होगा। उसके बाद से देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिया जाएगा कि सेलेक्ट एग्जिस्टिंग फोलियो। अब चूंकि जो आपने वहाँ पर कुछ अमाउंट जो स्विच किया था वो अमाउंट की वजह से आपका डायरेक्ट में एक फोलियो जनरेट हो चुका होगा जो कि सेम होगा उस रेगुलर वाले प्लान से, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। तो अगर आप उसी में अगर आप अपना एसआईपी करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर बाय डिफॉल्ट अगर आप सेलेक्ट एग्जिस्टिंग फोलियो करते हैं तो यहाँ पर जो आपका फोलियो है ऑलरेडी जनरेट है वो यहाँ पर शो करेगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे उनका फोलियो ऑलरेडी यहाँ पर जनरेट है और ये शो कर रहा है। और अगर आप इससे अलग फोलियो में करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको दिखेगा क्रिएट न्यू फोलियो। तो इस, इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो आपका जो एग्जिस्टिंग फोलियो था अब यहाँ पर शो नहीं करेगा। आप अपने स्क्रीन पर देखिए अब यहाँ पर कोई भी एग्जिस्टिंग फोलियो शो नहीं करेगा। तो अगर आप अपने उसी फोलियो में करना चाहते हैं तो सेलेक्ट एग्जिस्टिंग फोलियो पर आपको क्लिक करना होगा और जो आपका फोलियो नंबर है वो यहाँ पर शो करने लगेगा, ठीक है। उसके बाद से नीचे आप स्क्रॉल डाउन होंगे, यहाँ पर आपको एज इट इज डायरेक्ट रहने देना है, ठीक है। उसके बाद से आप कितने का एसआईपी करना चाहते हैं यहाँ पर आप अपना अमाउंट डालेंगे। नीचे आप अपना फ्रीक्वेंसी सेलेक्ट करेंगे। फ्रीक्वेंसी यहाँ पर देखिए एनुअली, डेली, मंथली या फिर वीकली बेसिस पर आप करना चाहते हैं तो मंथली बेसिस को आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर जैसे मैं यहाँ पर मान लीजिए मैं मंथली बेसिस पर सेलेक्ट करता हूँ तो फिर आपसे डेट पूछा जाएगा कि किस डेट में आप अपनी एसआईपी रखना चाहते हैं, तो आप अपना एक डेट सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद से नीचे आप देखेंगे तो स्टार्ट डेट और एंड डेट दिया गया है। तो यहाँ पर आपको एक चेकबॉक्स दिया गया, देखिए प्री पेप्चुअल और 40 ईयर मैक्सिमम, तो इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। इसका मतलब ये हो गया कि बाय डिफॉल्ट ये 40 ईयर्स तक आपकी एसआईपी चलती रहेगी। बीच में जब भी आप चाहेंगे तो एक क्लिक के माध्यम से ये आपकी एसआईपी बंद हो जाएगी। अगर मान लीजिए आप इसको टिक नहीं करते हैं और मैनुअली यहाँ से कोई डेट सेलेक्ट करते हैं तो जो आपका लास्ट डेट होगा यानी एंड डेट होगा उस पर ऑटोमेटिक आपकी एसआईपी बंद हो जाएगी। तो इससे बचने के लिए आपको यहाँ पर मैक्सिमम सेलेक्ट कर लीजिए और जब भी आप चाहेंगे तो मैनुअली इस एसआईपी को आप कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद से नीचे आपको एक चेकबॉक्स दिख रहा होगा आई हियर बाई एग्री सभी टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के लिए इस पर आप सिंपली टिक करेंगे और नीचे आपको एक लिंक दिया गया है, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर देख सकते हैं इन्वेस्ट का। सिंपली आपको इस इन्वेस्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इन्वेस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आप यहाँ पर पहले से वन टाइम मैंडेट सेट नहीं किए हैं तो आ, आपको ऑटो पे करने के लिए वन टाइम मैंडेट यहाँ पर सेट करना होगा। किस प्रकार से करते हैं, डेडिकेटेड वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो मेक श्योर कि आप डिस्क्रिप्शन जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। उसके बाद से जैसे ही यहाँ से ऑथेंटिकेट होता है तो आपकी एसआईपी यहाँ पर एक्टिव हो जाएगी जो कि डायरेक्ट प्लान में होगा, और ऑलरेडी आपने एसआईपी जो रेगुलर प्लान में था उसको बंद कर दिया है, तो अब आपका जो भी एसआईपी का अमाउंट कटेगा वो डायरेक्ट प्लान में जाएगा, ना कि रेगुलर प्लान में। इस प्रकार से आप यहाँ पर एसआईपी कर सकते हैं। अब आते हैं आपके अगले प्रश्न पर कि जब रेगुलर प्लान से डायरेक्ट प्लान में आप स्विच होते हैं तो रेगुलर प्लान का जो NAV होता है वो कम होता है। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मोतीलाल ओसवाल की ऑफिशियल वेबसाइट पर मैं आपको यहाँ पर प्रैक्टिकल दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर रैंडम एक फंड लिया हूँ ताकि आप प्रैक्टिकली समझ पाएँ। ये कोई भी सेल या फिर बाई रिकमेंडेशन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन पर्पज के लिए वीडियो बनाई जा रही है। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर ड्रॉप डाउन मेनू से आप रेगुलर और डायरेक्ट में यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। अभी मैंने यहाँ पर रेगुलर प्लान को सिलेक्ट किया है और इस रेगुलर प्लान में अगर आप इसकी NAV देखेंगे तो यहाँ पर इसकी NAV अंठानवे रुपया सत्ताईस पैसा आ रहा है। और अगर मैं यहाँ से रेगुलर से डायरेक्ट कर देता हूँ, अब आप देखिए यहाँ पर जो NAV है वो बढ़ करके एक सौ ग्यारह रुपया तिरपन पैसा हो गया। अब यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर के मन में शंका होती है कि हमने चूंकि इन्वेस्ट किया था रेगुलर में तो वहाँ पर NAV कम था और जब हम डायरेक्ट में जा रहे हैं तो यहाँ पर NAV हमें महंगा मिल रहा है, तो कहीं हमें लॉस तो नहीं होगा। अब ये समझते हैं कि NAV तय कैसे होता है, तब जाकर के कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होगा। तो इसका सिंपल सा फॉर्मूला है, किसी भी mutual fund का NAV निकालने के लिए टोटल उस mutual fund का AUM कितना है माइनस कर देते हैं उस mutual fund के लिए टोटल लायबिलिटीज कितनी है उस पर्टिकुलर AMC के पास और divided by number of units. अब यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर के द्वारा यह भी प्रश्न पूछा गया था कि यूनिट क्या होता है। तो देखिए, यूनिट वह संख्या है जो कि किसी भी वस्तु को जब आप खरीदते हैं तो उस वस्तु की कितनी मात्रा आपको दी जाएगी वो यूनिट बताता है। जैसे मान लीजिए आपके पास दस रुपये है और आप दुकान पर गए और आपने बोला कि दस रुपये की मुझे टॉफ़ी दे दीजिए, तो कितना टॉफ़ी आपको मिलेगा ये कैसे पता चलेगा? उस एक टॉफ़ी का दाम कितना है। अगर मान लीजिए उस एक टॉफ़ी का दाम दो रुपये है तो आपको टोटल उस टॉफ़ी की कितनी मात्रा मिलेगी, तो टोटल जो आपने पैसे दिए और एक टॉफ़ी के दाम से भाग दे करके टोटल हमें पता चल जाएगा कि हमें उस टॉफ़ी के पाँच यूनिट मिलेंगे। इसी प्रकार से जब आप mutual fund में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो मान लीजिए आपने एक हज़ार रुपया इन्वेस्ट किया तो एक हज़ार के बदले आपको उस mutual fund के कितनी मात्रा मिलेगी या फिर यूनिट कितने मिलेंगे, ये कैसे तय होगा? उस एक यूनिट के प्राइस से। जैसे देखिए आपने एक यूनिट के टॉफ़ी के प्राइस से भाग दिया था तो उस mutual fund के एक यूनिट के प्राइस को ही हम लोग बोलते हैं NAV यानी नेट एसेट वैल्यू। तो मान लीजिए उस mutual fund का अगर NAV रेट मान लीजिए पचास रुपये है तो हमें कितना मिल जाएगा? हमें मिल जाएगा यहाँ पर टोटल बीस यूनिट, यानी कि उस mutual fund के आपके पास बीस यूनिट हो गए। तो यूनिट कुछ नहीं होता है, सिंपली आपको मात्रा बताने के लिए ये यूज किया जाता है कि टोटल आपके पास उस mutual fund के कितनी मात्रा है। यहाँ तक क्लियर हो गया। चलिए अब आते हैं बेसिक प्रश्न पर कि NAV कैलकुलेट कैसे किया जाता है। तो फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया। अब चलिए समझते हैं कि यहाँ पर लाइबिलिटीज क्या है। तो किसी भी कंपनी का जो टोटल उनकी देनदारी है, उनके ऊपर हो सकता है कुछ लोन चल रहा हो, उनको मान लीजिए कि कुछ कमीशन पे करना हो ब्रोकर्स को या फिर डिस्ट्रीब्यूटर्स को, तो ये सारी लाइबिलिटीज़ में आती है। अब अगर मैं आपको बताऊं तो रेगुलर प्लान का जो एक्सपेंस रेशियो होता है वो लगभग एक परसेंट ज़्यादा देखने को मिलता है डायरेक्ट प्लान से। डायरेक्ट प्लान से यहाँ पर एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा देखने को मिलता है। रेगुलर प्लान में एक्सपेंस रेशियो ज़्यादा होता है और डायरेक्ट प्लान में कम होता है, यानी कि यहाँ पर ज़्यादा खर्चा करना पड़ रहा है, लाइबिलिटी जो, जो है वो रेगुलर प्लान में ज़्यादा होगी। अब जब रेगुलर प्लान में लाइबिलिटीज ज़्यादा है, यानी कि यहाँ पर देखिए टोटल एवीएम में से लाइबिलिटीज की संख्या ज़्यादा घटेगी, जब ज़्यादा घटेगी तो ऊपर वाली वैल्यू कम आएगी, किसमें, रेगुलर प्लान में। और जब ऊपर वाली वैल्यू कम आ रही है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर ओवरऑल जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, वो कम होगा रेगुलर प्लान की तुलना में। अब इसको प्रैक्टिकली मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं, तब चीज़ें और ज़्यादा आपको समझ में आएंगी। जैसे अभी आप देख पा रहे होंगे मैंने मोतीलाल ओसवाल की ऑफिशियल वेबसाइट खोल रखी है और यहाँ पर मैंने फंड को, रेगुलर प्लान को यहाँ पर सेलेक्ट किया हुआ है। ध्यान से देखिएगा, रेगुलर प्लान मैंने सेलेक्ट किया हुआ है। मैं नीचे जाता हूँ, इस फंड का एक्सपेंस रेशियो कितना है मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर देखिए टोटल जो एक्सपेंस रेशियो है इस रेगुलर प्लान का वो एक दशमलव छः नौ प्रतिशत पर एनम है। ध्यान से देखिएगा, एक दशमलव छः नौ प्रतिशत पर एनम। अब चलिए डायरेक्ट प्लान का मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। अब आप देखिए यहाँ पर मैंने डायरेक्ट प्लान को यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। जैसे ही मैं डायरेक्ट प्लान को सेलेक्ट करता हूँ, फिर नीचे चलते हैं और इसका एक्सपेंस रेशियो हम लोग देखने की कोशिश करते हैं। एक्सपेंस रेशियो जो होता है वो टोटल लाइबिलिटीज में ही काउंट होता है। अब यहाँ पर एक्सपेंस रेशियो देखिए मात्र पॉइंट कितना है, सिक्स वन परसेंट है और वहाँ पर कितना था, वन पॉइंट सिक्स नाइन था परसेंट। ये आपका डायरेक्ट का है और ये आपका रेगुलर का है। अब देखिए इससे मैं कैलकुलेट करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि टोटल जो यहाँ पर एक तरीके से NAV का रेट होगा वो रेगुलर का कम आएगा और डायरेक्ट का ज़्यादा आएगा। कैसे, ध्यान से सुनिएगा। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा और कॉन्सेप्ट आपका क्लियर कर दूं, चाहे आप रेगुलर प्लान लें या फिर डायरेक्ट प्लान लें, दोनों का एवीएम कॉमन ही होता है और दोनों के नंबर ऑफ यूनिट्स जो होते हैं वो भी कॉमन होते हैं। जैसे देखिए अभी आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये जो एयूएम देख पा रहे होंगे बारह हज़ार छः सौ सत्ताईस करोड़ का, ये बारह हज़ार छः सौ सत्ताईस करोड़ का एयूएम किसका है, ये आप देख पा रहे होंगे डायरेक्ट ग्रोथ का है। और अगर यहाँ से मैं बदल करके रेगुलर प्लान सेलेक्ट कर लेता हूँ, फिर भी आप देखिएगा एयूएम बारह हज़ार छः सौ सत्ताईस करोड़ का ही वहाँ पर शो करेगा। आप अपने देखिए स्क्रीन पर देखिए लेटेस्ट एयूएम यहाँ पर बारह हज़ार छः सौ सत्ताईस करोड़ का ही शो कर रहा है। इसका मतलब एयूएम चाहे आप रेगुलर प्लान लें या फिर डायरेक्ट प्लान लें, दोनों में कॉमन होता है और साथ ही साथ नंबर ऑफ यूनिट्स जो होता है वो भी कॉमन होता है। अब यहाँ पर मैं एक सिंपल से कैलकुलेशन के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर टोटल एवीएम जो था वो बारह हज़ार छः सौ सत्ताईस करोड़ का था। NAV का फॉर्मूला हम लोगों ने क्या लिखा था, NAV का फॉर्मूला हम लोगों ने लिखा था total AUM minus liabilities divided by number of units, total number of units, ठीक है। इस ये NAV का फॉर्मूला था, किसका, NAV का। अब यहाँ पर अगर मैं कैलकुलेशन को आसान रखने के लिए ये मान करके चलूँ कि इसका जो एवीएम है मान लीजिए एक करोड़ का है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख और ये करोड़, एक करोड़ का मान लीजिए इसका टोटल एवीएम है, ये ए यू एम हो गया। लाइबिलिटीज में बाकी सभी चीज़ों को मैं हटा देता हूं इसलिए ताकि कैलकुलेशन थोड़ा सा इजी रहे। पहले मैं रेगुलर का निकाल करके आपको दिखाता हूं। रेगुलर का जो एक्सपेंस रेशियो था जो कि इनकी लाइबिलिटीज में ही आएगा वो एक दशमलव छः नौ प्रतिशत था, जो कि टोटल एवीएम का आपको देना पड़ेगा, मतलब कि ये पूरा एवीएम का एक्सपेंस रेशियो होगा, ठीक है। और नंबर ऑफ यूनिट्स को मैं कॉन्स्टेंट मानता हूँ रेगुलर और डायरेक्ट दोनों के लिए। यहाँ पर मैं मान करके चलता हूँ कि एक लाख मान लीजिए इस mutual fund का टोटल यूनिट्स है। तो अब मैं NAV कैलकुलेट करता हूं, पहले मैं रेगुलर प्लान का कैलकुलेट करता हूं इसी फॉर्मूले से। देखिएगा टोटल एवीएम कितना है, एक हज़ार, एक करोड़ का। तो यहां पर देखिए टोटल एवीएम मैं एक करोड़ लेकर के चलता हूं। देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, एक करोड़ का हो गया माइनस लाइबिलिटीज, तो टोटल एवीएम का यानी एक करोड़ का, यहाँ पर आप देखिएगा टोटल एवीएम का एक करोड़ हो गया। और इसका हमें कितना परसेंट लेना था, इसका हमें लेना था एक्सपेंस रेशियो 1.69% था, यहाँ पर हो गया। अब इसको यहाँ पर कर देते हैं और डिवाइडेड बाई था टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स। मैंने नंबर ऑफ यूनिट को एक लाख माना था तो मैं यहाँ पर एक लाख से डिवाइड कर देता हूँ। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे जो NAV का रेट आ रहा है वो अंठानवे रुपया इकतीस पैसा आ रहा है। ये किसका आ रहा है, रेगुलर का। मैंने कैलकुलेशन को इजी रखने के लिए बाकी लाइबिलिटीज को इग्नोर किया हुआ है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। मैं सिर्फ आपको ये समझाने की कोशिश करता हूं कि रेगुलर का NAV कम क्यों होता है। ये रेगुलर का मैंने निकाल दिया। अब चलिए डायरेक्ट का निकालते हैं। डायरेक्ट का निकालने के लिए सेम फॉर्मूला मैं यूज करूंगा। फॉर्मूला क्या था, total AUM minus liabilities divided by number of total unit. तो यहाँ पर एवीएम और यूनिट तो बिल्कुल कांस्टेंट रहेगा, मैंने आपको मोतीलाल ओसवाल के ऑफिशियल वेबसाइट पर दिखा दिया। केवल लाइबिलिटी में चेंज होगा। क्यों? क्योंकि डायरेक्ट प्लान में आपको कम एक्सपेंस रेशियो देना पड़ रहा है और कोई भी कमीशन यहां पर नहीं देना पड़ता है। किसको? एएमसी को, ब्रोकर को, या फिर एक तरीके से जो मिडिल मैन है उसको नहीं देना पड़ता है, इसलिए लाइबिलिटीज यहां पर कम होगी। अब यहां पर एक्सपेंस रेशियो कितना था, पॉइंट सिक्स वन प्रतिशत था, ठीक है, पॉइंट सिक्स वन प्रतिशत। तो यहाँ पर फिर से कैलकुलेट करते हैं। टोटल मान लीजिए एवीएम मैं यहाँ पर मान करके चल रहा हूँ एक करोड़ का, माइनस टोटल एक करोड़ एवीएम का, फिर से हमें क्या निकालना होगा, पॉइंट सिक्स वन प्रतिशत, ठीक है। यहाँ पर प्रतिशत निकाल देता हूँ, जो भी वैल्यू आ गई। अब इसमें टोटल नंबर ऑफ यूनिट से हमें डिवाइड करना होगा, यानी एक लाख से मैं यहाँ पर डिवाइड करता हूँ, ठीक है। एक लाख से डिवाइड करने पर जो हमें वैल्यू मिलती है वो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, वो आ रहा है निन्यानवे दशमलव तीन नौ। ये किसका आ रहा है, ये डायरेक्ट का आ रहा है। किसका, डायरेक्ट का। और रेगुलर का हमने जो कैलकुलेट किया था वो कितना आ रहा था, अंठानवे पॉइंट समथिंग आ रहा था। यहाँ से कैलकुलेशन से आप समझ पा रहे होंगे कि रेगुलर का जो NAV होगा वो हमेशा कम होगा, क्योंकि यहाँ पर लाइबिलिटीज जो है वो ज़्यादा है एएमसी के पास, क्योंकि वहाँ पर कमीशन पे करना पड़ता है ब्रोकर को या फिर डिस्ट्रीब्यूटर को या फिर मिडिल मैन को, इस वजह से इसकी NAV हमेशा कम होगी REGULAR की, और डायरेक्ट की NAV हमेशा REGULAR से ज़्यादा होगी। अब यहाँ पर आपको एक रुपये या फिर दो रुपये का केवल डिफरेंस दिख रहा है, लेकिन लाइबिलिटीज़ को बाकी लाइबिलिटीज जैसे लोन अगर कुछ होगा या फिर कुछ और लाइबिलिटीज होगी जैसे कि इंप्लॉयज़ को सैलरी देना, ये सारी लाइबिलिटीज़ को मैंने इग्नोर किया है ताकि कैलकुलेशन आसान रहे। तो भी आप देख पा रहे होंगे कि क्लियर कट हमें यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिल रहा है कि डायरेक्ट का NAV हमेशा ज़्यादा होगा और REGULAR का NAV हमेशा कम होगा। यहाँ तक क्लियर हो गया कि क्यों NAV कम होता है डायरेक्ट में, ज़्यादा होता है डायरेक्ट में और REGULAR में कम होता है। ठीक है, अब एक बार बात करते हैं कि क्या ये बात सही है कि अगर आप REGULAR यानी कम NAV वाले से स्विच करेंगे ज़्यादा रेट वाले NAV से तो क्या आपको लॉस होगा। चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं। एक एग्जाम्पल मानता हूं कि यहां पर मान लीजिए कि दो फंड है, फंड एक जिसका NAV का रेट जो है वो मान लीजिए एक हज़ार रुपये का है और दूसरा फंड जिसका NAV का जो रेट है, ये दूसरा फंड है जिसके NAV का रेट जो है वो मान लीजिए सौ रुपये का है। अब दोनों के NAV में अंतर है। अब अगर स्टार्टिंग में as a retail new investor हमें ये लगता है कि ये हमें सस्ता मिल रहा है तो ये हमें ज़्यादा ग्रोथ देगा, यानी हमारे पैसे को ज़्यादा बढ़ा करके देगा, और ये महंगा मिल रहा है तो हमें हमारे पैसे को कम ग्रोथ देगा। लेकिन अगर दोनों एक ही कैटेगरी के फंड हैं, यानी कि अगर दोनों लार्ज हैं या फिर दोनों मिड हैं या फिर दोनों स्मॉल हैं, तो यहाँ पर संभावना रहेगी कि जितना परसेंट ये ग्रोथ हमें दे रहा है उतना ही परसेंट ये ग्रोथ दे। अगर आइडियल कंडीशन में मान करके चल रहा हूँ कि दोनों एएमसी के जो पोर्टफोलियो है उसमें सेम फंड है, यहाँ पर मैं सिर्फ NAV के रेट को कंसीडर कर रहा हूं, बाकी के फैक्टर्स को इग्नोर कर रहा हूं ताकि प्रैक्टिकली आपको समझा पाऊं। तो मान लीजिए कि दोनों में एक साल में हमें 10% का ग्रोथ देखने को मिला दोनों में, तो पहला वाला जो फंड था जिसका NAV सौ एक हज़ार रुपये का था, इसका अगर 10% ग्रोथ मिला तो हमें टोटल जो हमारा एक साल के बाद NAV होगा वो कितना हो जाएगा, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। एक साल के बाद इसका NAV का रेट जो होगा वो ग्यारह सौ रुपये का हो जाएगा। और वहीं पर जो सौ रुपये का था, ध्यान से सुनिए, जो सौ रुपये का था अगर उसमें एक साल में हमें दस परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला तो उसका NAV कितने का हो जाएगा, एक सौ दस रुपये का हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दोनों में परसेंटेज ग्रोथ दस परसेंट का ही हो रहा है, एक एक हज़ार से ग्यारह सौ रुपये का हो गया और दूसरा सौ रुपये से एक सौ दस रुपये का हो गया। अब आपको लगेगा कि इसने सिर्फ दस रुपये बढ़ा करके दिया, इसने सौ रुपये बढ़ा करके दिया, ऐसे नहीं होता है। होता कैसे है कि आपको परसेंटेज में देखना होगा। यहाँ पर बेस वैल्यू ज़्यादा थी इसलिए यहाँ पर आपको ज़्यादा देखने को मिला, यहाँ पर बेस वैल्यू कम थी इसलिए यहाँ पर ग्रोथ कम देखने को मिला। लेकिन जब आप परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो दोनों फंड ही सिर्फ दस परसेंट का रिटर्न दे रहे हैं। तो NAV के रेट से कुछ भी नहीं होता है। NAV सिर्फ और सिर्फ एक यूनिट के प्राइस को रिप्रेजेंट करता है। आपका NAV कम है या फिर ज़्यादा है, इससे ग्रोथ डिसाइड नहीं होता है। उम्मीद करता हूं यहां तक डाउट क्लियर हो गया होगा। दोस्तों इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, किस प्रकार से आपको स्विच करना है, किस प्रकार से आपको MF सेंट्रल पर अकाउंट बनाना है, ये सारे डिटेल को डिटेल में देखने के लिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा, मेरा एफर्ट कैसा लगा, comment के माध्यम से जरूर बताइएगा। और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।